Hello friends, welcome back to our channel plantss space. आज हम इलायची का फूल शेयर करेंगे। ये इलायची का प्लांट नीचे वाले गार्डन में लगाया हुआ है, जिसके आगे एक तालाब भी है जो हम पहले शेयर कर चुके हैं। और यहाँ पर कई सारी Moorhens यानी जलमुर्गी रहती हैं, जो कि एक जलमुर्गी घूम भी रही है। तो जैसे ही हम आते हैं ये भाग जाती है, छुप जाती है। इस पर एक वीडियो हम पहले ही शेयर कर चुके हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो। तो काफ़ी सारे प्राणी रहते हैं इस तालाब में। तो ये पौधा जहाँ पर लगाया हुआ है, एक तो आगे वहाँ पर तालाब है और साइड में जो भी बड़े-बड़े पेड़ हैं उनसे यहाँ पर छाया बनी रहती है। तो जब पौधा ये छोटा था तब यहाँ पर छोटे-छोटे पेड़ थे तो इतनी छाया नहीं रहती थी, लेकिन अब वो पेड़ बड़े हो चुके हैं तो यहाँ पर छाया रहती है। तो जितनी धूप इस पौधे को चाहिए उतनी नहीं मिल पा रही है। तो फ्रूट्स बनाने के लिए यानी कि जो इलायची होती है वो बनाने के लिए इसे कम से कम चार घंटे की धूप ज़रूर चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी भी धूप में आप इस पौधे को रख सकते हैं। तो यहाँ पर इसे या तो सुबह की थोड़ी सी धूप मिल जाती है या शाम की जाती हुई थोड़ी सी धूप मिल जाती है। तो फिर भी प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। बस अभी तक हमें इस पे फल नहीं मिले हैं क्योंकि धूप इतनी ज़्यादा नहीं है। और नीचे वाले गार्डन में तो चारों तरफ जो पेड़ हैं वो बड़े हो चुके हैं, तो इतनी धूप किसी भी पेड़ को नहीं मिलती है जितनी अगर कोई तेज़ धूप वाला पौधा आप यहाँ पर नहीं लगा सकते हैं। तो इसको अभी तक हमने पॉट में नहीं लगाया हुआ है, जल्दी ही हम इसको पॉट में लगाने की सोचेंगे और आपके साथ शेयर भी करेंगे। तो इस पौधे की पहचान करना बहुत आसान होता है, बिल्कुल अदरक और हल्दी की तरह होता है ये पौधा। और सबसे अच्छी पहचान तो आप इसकी पत्तियों से कर सकते हैं, जिनको आप अगर हल्का सा क्रश करेंगे और उसकी जो खुशबू होती है वो बिल्कुल इलायची की तरह होती है। तो इस तरह से आप पहचान कर सकते हैं कि ये इलायची का पौधा है। बहुत खूबसूरत पत्तियां होती हैं। अगर आपने इलायची का पौधा नहीं देखा है तो इस तरह से आप देख लीजिए, इसकी पहचान कर लीजिए। इसका जो फूल होता है उसमें भी काफ़ी सुंदर खुशबू आती है। तो अभी इसमें एक कली हमें दिखाई दी है। वैसे तो दो स्टिक आई थी इसमें, लेकिन इसकी हम शेप बनाना चाह रहे थे प्लांट की, हमें पता नहीं था कि इस पर फूल आया हुआ है और हमने उसको कट कर दिया। तो एक स्टिक इसकी कट हो गई, टूट गई। तो अभी इस पर केवल एक ही स्टिक बची है, जो कि इसका जो फूल होता है वो एक फ्लावर स्टिक होती है। बिल्कुल रजनीगंधा की तरह ही इसकी कलियां आती हैं। आपने देखा होगा रजनीगंधा का फूल जो कि ट्यूबरोज़ होता है, उसी की तरह ही इसमें कलियां आती हैं। और जब ये कलियां खिलती हैं तो ये बिल्कुल रजनीगंधा के फूल के जैसा ही लगता है। खुशबू भी बहुत ही अच्छी होती है। तो इस तरह से ये इलायची के फूल की पहचान है। इलायची का फूल में यहीं से ही इसमें इलायची बनती है। तो अगर इस पौधे को उतनी धूप मिल जाती तो इस पर इलायची भी ज़रूर बनती। तो आगे जब हम इसको ज़्यादा धूप में लगाएंगे या पॉट में लगाएंगे तो भी हम आपके साथ शेयर ज़रूर करेंगे। लेकिन अगर आप इसको पॉट में लगा रहे हैं तो इतना ज़्यादा ना लगाएं, क्योंकि ये बहुत जल्दी बढ़ता है और ये मल्टीप्लाई होता रहता है। इसको ईजिली प्रोपेगेट आप कर सकते हैं। बिल्कुल अदरक की तरह ही इसमें रूट्स होती हैं, तो काफ़ी जल्दी आप इसको तैयार कर सकते हैं। तो वो तो हम आपके साथ किसी और वीडियो में शेयर करेंगे। आज तो हम इसका फूल आपके साथ शेयर करना चाह रहे थे। तो देखिए कितना खूबसूरत फूल है। कुछ फूल इसके खिल चुके हैं।
तो कली आने के, जो कली हमने अभी आपके साथ शेयर की, उसके सात दिन के बाद इसका ये इस तरह से फूल खिले हैं, जो कि बहुत ही सुंदर शेड होता है इसमें। ये रेड शेड वाला फूल होता है, काफ़ी सुंदर होता है। ऐसा एक शेड हम पहले भी शेयर कर चुके हैं जो कि अमेरिलिस हमारे पास है, उसमें भी इसी तरह के शेड्स होते हैं, अगर आपने वीडियो देखी होगी तो। तो बहरहाल ये जो फूल खिला है बहुत सुंदर है, खुशबू इतनी ज़्यादा तेज़ है इसकी, बहुत खूबसूरत खुशबू होती है। तो अगर आपको कहीं भी इलायची का पौधा दिखाई दे तो आप उसको ज़रूर लेकर आएँ। कैसे भी इस पौधे को ला सकते हैं, इसकी रूट्स डिस्टर्ब भी हो जाती हैं तो भी ये चल जाता है। तो वो हम आगे आपके साथ आगे ज़रूर शेयर करेंगे। तो अभी इसका फूल देख लीजिए आप, इसकी पहचान इस तरह से की जाती है। और कम से कम चार घंटे की धूप इस पौधे को चाहिए होती है, ज़्यादा से ज़्यादा कितनी भी दे सकते हैं अगर आपको फल चाहिए पौधे पर, यानी इलायची चाहिए। पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, हल्की नमी ही आप बना लेते हैं तो भी ये पौधा बहुत अच्छे से ग्रोथ कर पाता है। तो ये जहाँ पर लगाया हुआ है उसके आगे तालाब है, तो इसकी वजह से हमें इस पौधे को पानी देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि इसकी रूट्स जो हैं वो अपने आप ही पानी को खींच लेती हैं, एब्जॉर्ब कर लेती हैं जितना पानी इनको चाहिए होता है। इस पौधे की हम बिल्कुल केयर नहीं करते हैं क्योंकि Fertilizer भी इसे यहीं से मिलता रहता है। जो तालाब का पानी होता है उसमें पहले ही Fertilizer होता ही है, तो इसीलिए हम ना तो इसमें कोई Fertilizer देते हैं ना इसमें पानी देते हैं, बिल्कुल केयर नहीं करते हैं। और धूप इसे जितनी चाहिए उतनी मिल नहीं पाती है इन पेड़ों की वजह से। तो आगे हम इसको पॉट में लगाएंगे और उसकी केयर टिप्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, Facebook पेज पर या Instagram page पर पूछिए। तो इस तरह से प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है और फूल कैसा लगा ज़रूर बताइए। Thank you.